एक बार फिर से दंगल गर्ल हुई ट्रोल, सारी बहनने पर भी ट्रोल हुई धाकड गर्ल, एक्टरस जिने लोगों ने किया ट्रोल, फातिमा सनाशेक बॉलिवुड की अब तक की सबसे ज़्यादा कमाई करने वाली फिल्म दंगल की एक्टरस पातिमा सनाशेक दोबारा चर्चा में आ गई इस बार उन्होंने अपने इंस्ट्राग्राम अकाउंट पर एक सेलफी अपलोड की और उसके बाद उन पे कमेंट्स की बोच्छार हो गई जी हाँ, दंगल गर्ल फातिमा सनाशेक अपने इस पिक्चर के चलते इन दोनों काफी ट्रोल हो रही है लोगों ने उन्हें ये कहकर प्रोल किया कि उन्होंने साड़ी ठीक से नहीं पहनी वेल फातिमा सनाशेक इस बार पहली बार नहीं बलकि इसके पहले अपने के स्विम सूट वाली फोटो के चलते खूब लपेटे में ली गई थी प्रियंका चोपड़ा वहीं कुछ वक्त पहले प्रियंका चोपड़ा भी एक पिक्चर को लेकर काफी ट्रोल हुई थी बियम मोदी से शॉट ड्रेस में मुलाखात करने पर लोगों ने उनकी काफी आलोचना की थी कई यूजर्स का कहना था कि प्रियंका को मोदी से मुलाखात करते वक्त इतनी छोटी ड्रेस नहीं पहननी चाहिए थी आलंकि प्रियंका ने इसका जवाब अपनी ममी के साथ की एक पिक्चर को शेयर करके दिया था तिपीका पादुकों दिपिका पादुकोन ने कुछ वक्त पहले एक मैगजीन के लिए ऐसा फोटो शूट कराया था जिसके लिए लोगों ने उन्हें काफी ट्रोल किया दिपिका पादुकोन को बेहदी दुबली दिखने के लिए लोगों ने ट्रोल किया था यही नहीं ट्रोलर्स ने डिपीका को कुछ खाने की सलहा भी दी थी सोनम कपूर सोनम कपूर भी कई बार अपनी ट्रेस के लिए ट्रोल की जा चुकी है सोनम कपूर अपने खास ट्रेसिंग सेंस के लिए काफी मशूर है एक लीकर ब्रांड के म्यूजिक लाउंच इवेंट में सोनम सिजलिंग ड्रेस में अपनी साइट प्रोफाइल एक्सपोस करती कैमरे में कैद हुई और इस ड्रेस के लिए उन्हें काफी ट्रोल किया गया था दिशा पतानी दिशा पतानी को भी अपने ड्रेस के लिए काफी ट्रोल किया गया दिशानिक इवेंट के दुरान बैकलेस ड्रेस पहनी थी जिसके बाद यूजर्स उनके पीछे पढ़ गए और यूजर्स ने उन्हें इस तरह के कपड़े ना पहनने की सलाद दे डाली पॉर एंटिटीड मंडेस्क लगी जखबानी न्यूस इंडिया